नमस्कार आप देख रहें जन तैल का मैं हूँ MS निर्मल इस समय हम गाउं बड़ा गाउं से जो कुंदपरा जाने वाला रोड है उस पर हैं और इस रोड की हालत आपको दिखा रहे हैं किस तरह के हाल बने हुए हैं इस रोड पर जो चलने वाले लोग हैं वो बेहद परिसान हैं क्योंकि सड़क की हालत इतनी खंडित है कि इससे चलना भी मुश्किल है यदि जदा जरासी भी पर साथ आ जाती है तो फिर पूरी सड़क पर पानी ही पानी भर जाता है आप देखिए ऐसा लग रहा है कि यह सड़क नहीं कोई तलाब बना हुआ है और इस सड़क की इस आपका किस तरह की सड़क बनी हुई आई यह तो कोई आता निया आप लोग कहते हैं किसी को कोई कोई निय शुनता कि यह अपने मोट सकारोमर रामते जावाए गृव यह पाणी मोट जावालिकर गड़क जावाए तो अच्छा खड़े हैं बड़े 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 अग्ग जाखोजी आप मोट पारकर का कंच पर लग दी सार अच्छा इतने बड़े इतने खड़ कोई लोगों को चोट भी लग रही है कि पानी में चल देखिए कुछ और लोग भी आ रहे हैं से भी जानेंगे कि यह जो सडक है अच्छा तो फिर चलने में किसरे आदमियों को हाम आदमियों को किस दिखते आतीया मजबूरी आपढ़ेगा अच्छा तो यहां के विदायक को नहीं का आपने किसी को नहीं जम नहीं आप अच्छा तो विदायक को नहीं का क्या मांग करें आप सरकार से यह मांग करते हैं रोड साब बनाओ यह देखिए लोगों की मांग है और लोगों की मांग को दरकनार यदी कोई करेगा तो फिर उनको नुक्सान उठाना पड़ेगा क्योंकि सड़क के हाल आप देख रहे हैं इसी तरह सड़क के हालात हम आगे भी आपको दिखाते रहेंगे अगली जो द्रिशे हैं वह भी हम आ कुझपरा जाने वाला रोड है उसके हालात दिखा रहे हैं इस सड़क की हालात आप देखिए किस तरह से यहां से चला जा सकता है वहां चालक कैसे यहां से गुजरते हैं आम व्यक्ति इस सड़क की हालात को लेकर क्या सोत रहे हैं हम आपको लगातार दिखा रहे हैं सड़ क्या हाल देखिए आप इस सड़क को सड़क कहना भी साइद सड़क का अपमान है कुछ और जो रागी रहें वो जुड़ चुके हैं जन तैलका पर आपका स्वागता जी किस तरह के अलाती सड़क के बने हुए हैं क्या करना चाहूगे जी तो यह ठीक क्यों होती है अच्छा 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 नुमाइन दें उन से भी कोई बात हो रही है अच्छा तो कोई वहहन चाल कों क्या क्या परिशानी होती है यहां आघ्जा और खड़ से थोड़ा सा और द्रिश्य हम आपको दिखाना चाहेंगे अच्छा देखिए लोग ये सोच रहे हैं साइद वो जल्दी निकल जाएंगे लेकिन जो सड़क के हालात हैं वो दो एक करके लोगों को पस्तावा हो रहा है ये सीधा जो लाइव है आपको दिखा जा रहा सीधी तस्वीरें इस समय आपको जन तैलका के मातम से दिखा रहे हैं कि इस तरह इस सड़क के हाल बने हुए हैं सड़क से चलना पैदल चलना भी मुश्किल है और इस तरह कि जब सड़क होगी तो फिर निश्चित रूप से मा हैं आप तस्वीरें देख करके अंदाजा लगा सकते हैं यह सड़क बड़ा गाउं से होकर के सोटके रास्ता है जो कुझ परा जाता है और साथ में आसपास मुगलमाजरा और दूसरे गाउं यहां लगते हैं लेकिन सड़क के हाल यदी आप देखेंगे यह देखिए क्या हाल है सड़क के थोड़ी सी बरसात आ जाती है तो सारी जग है जो गारा की चड़ खड़े और सड़क के यह हाल लोगों के लिए परिशानी का सबक बने हुए हैं एक वहां चालक भी आ रहे हैं से भी हम आपकी बात कराएंगे लेकिन जो भी सड़क से आता है यहां के जो न दूरत में इस सड़क से चलना खत्रे से खाली नहीं है जैसा कुछ दर्सक हमें बता रहे थे कुछ रहागीर हमें बता रहे थे कि इस सड़क पर कहीं हाद से हो चुके हैं लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है 87 लोगों को भी लोग जो बता रहे हैं उनको भी अपनी सिकायतें दे चुके हैं लेकिन सुनवाई कहीं नहीं हो रही है दूर तक जहां भी आपके नजर जाएगी आपको इस सड़क के खस्ता हाल दिखाई देंगे यह देखिए दूर तक तस्वीरें अदि आप देख सकते और तक पहुंस रही होंगे तस्वीरें तो फिर सड़क के हाल आपको बहुत ही जादा ना जुक नजर आ रहे हैं खस्ता नजर आ रहे हैं सड़क जगह-जगह से टूटी हुई है, खड़ों में तबदिल हो चुकी है, और ये इस सड़क के हाल हैं और सड़क की ऐसी हालात पर ना तो अधिकारी को ध्यान दे रहे हैं ना सत्ता सरीन नहीं देगा तो निश्ची तोर पर जो रागीर है जो आने-जाने वाले लोग उनको प्रिशानी होगी, और प्रिशानी होगी तो फिर वो सरकार में बैठे हुए जो नेता है उनकी अलोचना भी करेंगे, आप सुरों की जो कारिया पर नाली है, उस पर सवाल भी खड़े करेंगे, और सवाल खड़े करना लाजमी भी है, क्योंकि जब ऐसी हालत होगी, तो तो निश्ची तोर पर लोग प्रिसान होंगे और लोग प्रिसान होंगे तो फिर सरकार को सरकार की जो नितिया हैं सरकार के जो कारिकरम हैं सरकार की जो दावे हैं वैदे हैं उनकी कलोचना भी करेंगे एक और विक्ति यहां जुड़ चुके हैं उनसे भी हम बात करेंगे ले आपको बाते करते हुए ये भी बता रहे हैं कि ये सड़क के हाल क्या बना हुए है